सीएजी के कागज है। और मैं आपको एक और बात बता दूं, ये सीएजी की रिपोर्ट टेबल नहीं कर रहे। क्यों नहीं टेबल कर रहे? जबकि 4 मार्च को ये रिपोर्ट पहुंच चुकी है दिल्ली की सरकार के पास और ये यहां पर रखा हुआ है कि 4 मार्च 2024 को ये रिपोर्ट आ चुकी है, यानी कि ये रिपोर्ट ताजा है, ये रिपोर्ट सब कुछ देख रही है और ये रिपोर्ट एक्साइज पॉलिसी को देख रही है। इस रिपोर्ट में जब 4 मार्च को ये पहुंच चुकी है तो आज 20 मार्च, 2 हफ्ते तक इसको पब्लिक के सामने क्यों नहीं रखा जा रहा? और नंबर 2, अगर कट्टर ईमानदार हैं तो डॉक्यूमेंट, फाइल, कोई भी टेंडर इवैल्यूएशन कमेटी को कागज दस्तावेज क्यों नहीं दिखाते? दूध का दूध पानी का पानी क्यों नहीं करते?
नाविका जी, आप, आपको Aam Aadmi Party, Kejriwal, liquor policy, इस पर आपको डिबेट करना आपका एक बहुत आ, मैं समझता हूं बहुत ही एक आ, पसंदीदा विषय है। अभी अभी पर, तीन दिन पहले मल्लिकार्जुन खड़गे जी ने कहा कि सेंटर की गवर्नमेंट का साढ़े आठ लाख करोड़ रुपए का घोटाला सामने आया है सीएजी रिपोर्ट के अंदर। उस विषय के ऊपर कभी कोई चर्चा करने की आपकी मंशा है क्या? ठीक है। अभी आज आपने ये आरोप लगाए कि ये दो हज़ार करोड़ रुपए का घाटा हो गया। ये घाटे के साथ में आपने ये नहीं बताया कि अगस्त 21 के अंदर जो पॉलिसी इंप्लीमेंट हुई थी वो L-G के आदेशों से हुई थी। तो L-G को इसमें क्यों नहीं आप सवाल पूछती हैं? इसमें सिर्फ Arvind Kejriwal हर चीज के लिए जिम्मेदार कैसे हो गए? आपने L-G से सवाल क्यों नहीं पूछे जिन्होंने अप्रूव किया था? अप्रूव करने के बाद उन्होंने परिवर्तन किया कि ये आपने डीडीए और एमसीडी से परमिशन नहीं ली, इसलिए ये घाटा हो गया। पहली चीज तो मैं आपको यह स्पष्ट कर दूं कि पॉलिसी मैटर से होने वाला जो घाटा स्टेट को होता है और क्रिमिनल इंटेंट, ये दोनों अलग अलग चीजें हैं। केंद्र की सरकार, कई राज्यों की सरकार, बहुत सारी सीएजी रिपोर्ट्स आती है जिनमें यह होता है कि इस, इस निर्णय से सरकार को यह रेवेन्यू का लॉस हुआ है, उसके लिए जांच होनी चाहिए, उसके लिए जो अधिकारी जिम्मेदार है उनके विरुद्ध एक्शन होना चाहिए, आगे के लिए करेक्टिव एक्शन होना चाहिए।
अच्छा,
ये प्रोसीजर होता है, ना कि बैठ करके आप उसको टीवी के ऊपर उस पर डिबेट करें। 941 करोड़ की आपने बात की, जो दुकानें खुली थी उतनी दुकानें नहीं खुली, उनके लाइसेंसेस की फी जो थी वो रिफंड करनी थी, और ये ऑर्डर माननीय हाई कोर्ट ने दिया था, इसलिए वो पैसा उनको वापस किया गया। आपने और बातें बताई, 144 करोड़ का जिक्र किया, आपने 30 करोड़ का जिक्र किया। आपको पता होगा कि वो कोविड काल में केंद्र सरकार ने भी बहुत सारे जो हाईवेज और बहुत जगहों पर जो लॉसेज हुए थे उनकी भरपाई के लिए उन संस्थाओं को, इंस्टीट्यूशंस को पैसे वापस किए थे। ऐसा ही अगर आम आदमी पार्टी ने भी किया तो मैं पार्टी नहीं कहना चाहिए मुझे, इस पर विशेष विभाग जो था उसने अगर किया तो उसको, उसको इस बात का पूरा हक था।
चलिए रवि श्रीवास्तव जी, अगर मैं आपकी बात मान भी लूं, अगर मैं आपकी बात मान भी लूं तो आपका कहना है अफसरों पर एक्शन होना चाहिए, L-G पर एक्शन होना चाहिए, Arvind Kejriwal पर तो कोई एक्शन बनता ही नहीं।
आपने बड़े-बड़े आरोप लगाए कि आप सब Arvind Kejriwal ने किया है, ये आपकी सोच, ये आप एक नैरेटिव बनाने की कोशिश कर रही
ये बात और है कि कुछ साउथ ग्रुप के लोग, और ये चार्जशीट में दायर है किस तरह से आ, मनीष सिसोदिया जी को मिले, संजय सिंह जी को मिले, Arvind Kejriwal जी के उन आ, घर पे मिले, लेकिन उनसे कोई सवाल नहीं पूछना चाहिए क्योंकि उनका सर्टिफिकेट खुद को दिया गया है कि भाई वो तो कट्टर ईमानदार है। और आप कह रहे हैं कि हम सीएजी की रिपोर्ट और Arvind Kejriwal पर स्टोरी करते हैं। जी करते हैं। अब शीश महल तो बना था ना सर, तो स्टोरी करने में क्या दिक्कत है? भावना किशोर को उन्होंने बदले में अरेस्ट कर लिया था, बदले में अरेस्ट कर लिया था ना, हमारी आवाज दबाने की कोशिश की थी ना, हमारी आवाज तो दबेगी नहीं, इसीलिए इसीलिए ये 2002 करोड़ का जो सीएजी का कहना है वो मैं निकाल कर ले आई हूं।
चलिए पहले आपको, पहले आपको शीश महल, एक मिनट, आपको शीश महल नहीं, शीश महल पर भी जवाब दे दूंगा आपको। शीश महल, शीश महल पर भी आपको जवाब दे दूं। आरटीआई में, आरटीआई में सरकार, आरटीआई में सरकार ने ये माना है कि 2015 से 2022 तक मुख्यमंत्री निवास पर 29 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं।
अब मैं काम करूंगी ना सर, आपको काम नहीं करना है मत करिए, मेरा जो काम है मैं करूंगी। लेकिन शहजाद पूनावाला जी, शहजाद पूनावाला जी, रवि श्रीवास्तव जी कहते हैं कि हम लोग Arvind Kejriwal के पीछे पड़े हुए हैं और वो कट्टर ईमानदार है, अगर एक्शन कोई लेना चाहिए, डिस्काउंट सबको मिल रहा था, हमें तो टैक्स में कोई डिस्काउंट नहीं दिया सरकार ने, लेकिन यहां शराब बेचने वालों को डिस्काउंट पे डिस्काउंट मिल रहा था।
आप इसको मानने को तैयार हो या ना हो वो आपकी इच्छा है।
शहजाद पूनावाला जी, क्या दाल में कुछ काला है या नहीं?
देखिए, काल चक्र कैसे घूमता है कि यही रवि श्रीवास्तव जी और इनकी आम आदमी पार्टी जब इंडिया अगेंस्ट करप्शन के स्वरूप में थी तो आज से लगभग 10 साल पहले इसी प्रकार की सीएजी रिपोर्ट ले लेकर ये सभी लोग को अपराधी घोषित करते थे, जिसमें लालू, सोनिया, मुलायम जी सबको ये घेरते थे, कहते थे सीएजी रिपोर्ट आ चुकी है, और इस प्रकार के तर्क कपिल सिब्बल दिया करते थे कोयला घोटाले में, जो आज रवि श्रीवास्तव दे रहे हैं। तो देखिए काल चक्र कैसे घूमता है। अब पूरी बात हो जाने दीजिए। ये दरअसल ऑडिट रिपोर्ट जो है ना आपके पास, ये ऑडिट है इनके सियासी धर्मांतरण और पॉलिटिक्स की, कि कितना बदल जाता है इंसान देख ए भगवान कितना बदल जाता है इंसान कि दवा से लेकर दारू तक, टेस्ट से लेकर बस तक, महल से लेकर मोहल्ला क्लिनिक तक, हर जगह घोटाला ही घोटाला है। और कैसा घोटाला कि कोविड के कालखंड में जब त्राहिमाम त्राहिमाम मच रही थी तब ये लोग शराब घोटालेबाजों की जेब भरने में ज्यादा व्यस्त थे। अच्छा, ये केवल ऑडिट रिपोर्ट और नाविका कुमार नहीं कह रही है, ये हाईकोर्ट ने कंफर्म किया सीबीआई केस में, केवल पीएमएलए के ED केस में नहीं। ये सुप्रीम कोर्ट ने कंफर्म किया, जहां की सुप्रीम कोर्ट का एक वर्डिक्ट तो मान्य है इनको, दूसरा सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट 338 करोड़ का आ चुका है। मनी ट्रेल किस प्रकार से सुप्रीम कोर्ट कहता है मनीष सिसोदिया को राहत नहीं मिलेगी, अब ये कहते हैं कुछ मिला नहीं। अरे मिला नहीं जी, ये सारा कुछ मिल ही रहा है। परंतु मैं आप पूछना चाहता हूं कि देखिए, बाकी सब तो छोड़ दीजिए, लालू प्रसाद आपके संबंध में है, आपके अलायंस में, वो तो 4 बार कन्विक्टेड है ना जी, पवन मुड़ी कन्विक्ट हुए ना। ये लोग तो वो लोग हैं जिनके खिलाफ आप कार्रवाई मांगते थे। और कांग्रेस भी 10 दिन पहले, 15 दिन पहले स्वयं तहसीन यहां पर बैठे और कांग्रेस के ऑफिशियल प्रवक्ता, ऑफिशियल और अनऑफिशियल दोनों कहते थे केजरीवाल करप्ट है, दोनों के वीडियो चला दूंगा मैं आगे शो में आगे। मेरा सवाल आज सिर्फ इतना है कि आज जब कोर्ट राहत नहीं दे रहा, डॉक्यूमेंट आ गए, प्रूफ सामने आ गया, मनी ट्रेल मिल गया, तब भी हम कट्टर ईमानदार है जी, हम समन पे नहीं जाएंगे। आज तो कोर्ट ने समन के लिए भी तो कह दिया ना कि ऐसी कौन सी बात है कि आप अपेयर नहीं होंगे समन के सामने, तो क्या हाईकोर्ट भी विद्वेष की भावना कर रहा है? और मूल सवाल, ढाई फीसद से बारह फीसद कमीशन कैसे किया, ब्लैक लिस्टेड मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को कैसे आने दिया, और ये सारी चीजें केजरीवाल की नॉलेज में हुई, ये बातें भी प्रूफ के रूप में सामने आ चुकी है। इसीलिए मुझे लगता है कि ये सियासी धर्मांतरण देखिए कि किस प्रकार से आदमी बदलता है, इसका स्वरूप आज दिखाई देता है।
मैं तहसीन जी आपके पास आ रही हूं, लेकिन वहां अंधेरे में अपने मुंह पर लाइट जलाते हुए मनोज यादव जी बैठे हैं हमारे साथ। पूछना चाहती हूं आपसे कि सीएजी की रिपोर्ट है, ये मैंने तो नहीं कहा, ये सीएजी रिपोर्ट अगर कह रहा है कि 2002 करोड़ और अड़सठ लाख रुपए का चूना लगा है आ, सरकारी खजाने को, तो इस पर कोई चिंता, कोई विचार विमर्श होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? और रोज जो Arvind Kejriwal जी कहते हैं कि नौ समन आ चुके हैं, मुझे क्यों बुला रहे हो भाई, पहले बताओ क्यों बुला रहे हो फिर मैं आऊंगा। मैं पूछना चाहती हूं कि इस देश में अगर लोकतंत्र को जिंदा रहना है तो क्या इन सवालों के जवाब मांगने का हक है या नहीं है? मनोज यादव जी, आज तो मुझे सिर्फ इतना ही बता दें।
देखिए, योगी आदित्यनाथ की सरकार में 24 घंटे लाइट में बैठा हूं और मुझे आपके चैनल के माध्यम से मैं योगी आदित्यनाथ।